नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद ये है कि आप बहुत अच्छे होंगे। आपका स्वागत है फिर से आपके ही अपने YouTube channel Sargam Records पर। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको दीपावली की एडवांस में ढेर सारी शुभकामनाएं। दीपावली आने वाली है, पर दीपावली से पहले आ रही है धनतेरस। हम धनतेरस को खास क्यों मानते हैं, चलिए आज इसी के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। हिंदू धर्म में धनतेरस का बड़ा ही खास महत्व है। ऐसा माना जाता है कि धनतेरस पर लक्ष्मी जी की पूजा करने पर घर में धन, सुख, समृद्धि आती है। इस दिन धन के देवता कुबेर की पूजा की जाती है। हर साल की कार्तिक माह की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस मनाई जाती है। इस बार धनतेरस तेईस तारीख को है, यानी रविवार को है। धनतेरस के दिन स्वास्थ्य के देवता भगवान धन्वंतरी का जन्म हुआ। ऐसे में धनतेरस के दिन विशेष पूजा की जाती है। इसके साथ ही माना यह जाता है कि इनकी पूजा करने से धन संपत्ति के साथ साथ सेहत की भी प्राप्ति होती है। पुरानी कथाओं के मुताबिक धनतेरस के दिन यदि किसी विशेष स्थान पर दीपक जलाएंगे तो आपकी आर्थिक स्थिति दूर होगी, मतलब कि आर्थिक स्थिति का संकट दूर हो जाएगा। जी हाँ, कुछ ऐसे विशेष स्थान हैं जहां पर मात्र दीपक जलाने से, धनतेरस को दीपक जलाने से आर्थिक स्थिति दूर हो जाती है। चलिए बताते हैं वो भी आपको। धनतेरस की शाम के समय अगर आप पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक जला दें तो मान्यताओं के अनुसार पीपल में माँ लक्ष्मी का वास होता है और धनतेरस पर अगर आप इसके नीचे दीपक जलाते हैं तो आप पे धन की कमी कभी नहीं आएगी। इसी दिन आप दूसरा दीपक अपने घर के चौखट के सामने जरूर रखें, जिससे माँ लक्ष्मी का वास होगा। जहाँ माता लक्ष्मी वास होती हैं, धन संपत्ति वहीं आती है, वहाँ पे इनके खजाने कम नहीं होते। इसलिए धनतेरस की रात को चौखट पर दीपक जलाना हरगिज ना भूलें। धनतेरस के दिन घी का दीपक एक जगह और जलाना चाहिए। जी हाँ, वो है आपका पूजा स्थल। पूजा स्थल पर घी का दीपक अवश्य जगाएं, जिससे मैया लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपको धन्य धान्य की प्राप्ति देती हैं। चलिए मिलते हैं कल एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक आप हमेशा की तरह मस्त रहें, व्यस्त रहें और ज़बरदस्त रहें। और हाँ, दीपावली के एडवांस में ढेर सारी शुभकामनाएं।